उसकी जिंदगी रहेगी, हम उसे साल का ठारा हजार प्या देंगे, यही नहीं है, अन्त में मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, यह लडाई इमानदारी की बेइमानों से है, यह लडाई जूट की सत्य से है, यह लडाई धरम और अधरम की लडाई है, यह लडाई बेधार के और दागदार की लडाई है, एक जूट को जो अब आप बोड डालने जाएंगे, आप अपना ये मन में विचार करके लगाएए, कि बेइमान बार बार इमानदार से तकराता है, जीत इमानदारी की होती है जूट बार बार सच से टकराता है जीत सच की होती है हमारे पास धन पर रही है लेकिन मैं कह सकता हूँ एक तारीक को जब आप बोर डालने जाएंगे जो भारतिय जंता पार्टी के रानीतिक मंदी में बिगेवे लोगों को खीती है जो भाजप्पा जंता की भावलाओं का सोधा करती है ऐसी पार्टी को सबक एक जूल को आपने सकाना है सिखाओगे यह यह लडाई जंता की लडाई है 75 साल की जादी के बाद अगर हमाई सबसे बड़ा अधिकार को ही मिला तो वो बोट का अधिकार है जो कांग्रेस पार्टी की नित्यों के खारण हचारों साल की गुलाम्वी के बाद बोट का अधिकार आपको मिला है इस बोट के अधिकार को BJP घिनना चाती है हमाचल के लोग देश्क विश्या की राणिती की दशा और दिशा तै करने वाले है एक तारी को जनता जीतेगी और धन हारेगा सत्ता के हत्याने वाले जो धन का प्रयोग करते हैं उसको हराने का समय आगया है तो लोग तंतर की सबसे बड़ी ताकत जन्वल है मैं को जन्वल जीतेगा और धन्वल हारेगा तो जन्वल जीतेगा हाथ कड़ा करके हाथ हाथ कड़ा करके उताइए मेरे साथ नारा लगाना है मेरे साथ नारा लगाना जन्वल जीतेगा जन्वल दोनों हाथ कड़ा करके जन्वल धन्वल जन्ता जीतेगी जन्ता ही धन्वल को अरा सकती है दन्य बाद जैए भारत मैं मूल गिया हमारे यहां से विलो सुल्टानपुरी युवा है पड़े लिखे हैं बधाये कहें आप उनको आशिर्भात देंगे बहुत बहुत दन्य बाद जैए भारत प्रतिवा सिंग जी आएं और अपने संबोधन से जो है हम सब को सुभाइद करें तेरी मत्य प्रतिवा सिंग जी प्रतिवा सिंग जी आधर के योग्य हमारे कॉंग्रेस पार्टी के स्रफ श्रेशनेता श्री राहूल गांदी जी हमारे बहुत ही मान्या मुख्य मंत्री श्री सुखिंदर सुखु जी हमारे प्रभारी शिरीराजीव शुकला जी शिरी हर्शवर्दन चुहां जी रोators ठाकुर जी धनीराम जी बिने कुमार जी हमारे प्रीतिम सिंग जी आए हैं ये हर मीटिंग में हमारा सियोग और साथ देते हैं इनका भी हम बहुत आभार वेक्ट करते हैं शिरी अजय सुलांकी जी और मंच पे बैठे कॉंग्रेस पार्टी के सभी वरिष्ट नेतागंड हमारे होनहार और बहुत ही अच्छे कैंडिडेट शिरी विनोज सुल्तानपुरी जी के लिए आज हम आप से हाथ जोड़कर विनमरन वेदन करने आए हैं कि इनको आपने जरूर अपना कीमती वोट देकर संसर्द में पहुंचाना है ताकि ये आपकी आवाज को बुलंद कर सके हमें खुश है कि हमारी 15 मीने की सरकार में ठाकुर सुकुंदर सिंग सुकुझी ने बहुत अच्छा कार्या किया है वो वो काम किये जिसका हमने वाइदा लोगों को दिया था आपने OPS लागू करके सभी हमारे सरकारी करमचारियों को जो पेंशन दिलाने का काम किया उसके लिए सभी जनता की तरफ से आपका बहुत बहुत आभार आपने हर महिला के खाते में 15 सो डालने की बात की उसके लिए भी आपका आभार और आप सब की तरफ से महिलाओं की तरफ से हम सरकार का बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं दूसरी तरफ अभी पंद्रा मीने हुए हैं अभी तो साड़े तीन साल बचे हैं साड़े तीन साल में हमने शेश काम भी करने हैं शेश वाइदे भी पूरे करने हैं आज आप जानते हैं कि भारतिय जनता पार्टी के लोग इस मेदान में उतरे हैं पिछले कर मोदी जी यहां आये थे और बड़ी बड़ी बाते कहें गए मंडी में भी उन्होंने एक रैली को संबोधित करते हुए कहा हमें पूछना हैं मोदी जी जब हिमाचल परदेश में इतनी बड़ी तरास्ती आई इतनी बड़ी भारी नुकसान हुआ तो आप कहां थे लोग आपकी तरफ नजरे टिकाए हुए थे कि मोदी जी हमारी मरत करेंगे उस तरफ पर जैसे आपने किदारनात में की आपने भुज में की आप उस वकद हमारी मदद करने नी आए मुक्यम मंत्री और मैंने जाकर परधान मंत्री जी से बात की हमने उन से आर्थिक साहता की मांग की पर हमें अफसोस है परधान मंत्री जी ने ऐसे तरास्ती के वकद में एक पैसा भी देना मुनासिब नहीं समझा उन्होंने कहा था अपने बाशनों में कि मैं बेरोजगारों को एक साल में दो करोड पच्चों को पूरे भारत वरश में रोजगार दोंगा उन्होंने कहा था मैं मेंगाई कम करूँगा उन्होंने कहा था मैं ब्रश्टाचार हटाऊंगा आज उन बातों पर बात नहीं करते हैं मोदी जी ना रोजगार की बात है ना मेंगाई की बात है ना ब्रश्टाचार की बात है वो जानते हैं उनकी खुद की सरकार आज ब्रेश्टा चार से लिफ्ट है जिसरी के का आज महोल सारे देश में बना है हम अभारी हैं हमारी 25 पार्टियों के जिनोंने एक गटवंदन बना कर अब हमें पूरा विश्वास है कि लोग हमारा साथ देंगे लोग इस परिवर्तन को चाहते हैं अब लोग जो मोदी का नाम बार बार रटते थे आज वो इससे खफा है वो नराज है कि मोदी जी आपने जो जो कहा वो ना करके दिया और ना ही कोई आने वाले वक्त में आप से उमीद है एक ही पार्टी है एक ही पार्टी है देश में जो हमारी सरकार का हमारी संवधान की रक्षा कर सकती है हम जो हमारे साथ अन्य पार्टी हैं जुड़के आई है हमारे हिमाचल परदेश में सीपी आई का सीपीम का हमारे को सयोग मिल रहा है उनका समर्थन मिल रहा है, उनका साथ मिल रहा है, हम उनका भी बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हम सब मिल जुलकर, हम सब मिल जुलकर दुबारा से इस देश में ये गटमंदन की सरकार को जो हम बनाने जा रहे हैं, उसमें आपका सहयोग पिता जी ने भी बहुत सेवा किये इस शेतर की और उसी तरज में ये भी काम करेंगे ये मैं आपको विश्वास दिलाना चाहती हूँ अंत्मे में जवी सभी यहां पर आए हमारे महानुबाव हमारे सेवादल एन एस यूआई यूद कॉंग्रेस महिला कॉंग्रेस के सभी पदादिकारी ततस दसे गणकावी बहुत बहुत आभार प्रकट करना चाहती हूँ हमारे बीच में चत्तिस गड़ के पूरव मुख्यमंत्री बगेल जी आए हैं इनके भी हम आभारी है कि आप हर रैली में शामिल होते हैं हमारा मनोबल बढ़ाते हैं आपका बहुत बहुत दवा हमारे पत्तरकार बंदू यहां हैं मीडिया के बंदू आए हैं आप से भी मै बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहते हूं अब आप रहुल जी को सुनना चाहते हैं अब इनी शब्दों के साथ मैं आप सब का पुना बहुत बहुत धन्यवाद करती हूं जैहें जैहें माजी बहुती अदब के साथ हिंदुस्तान के क्रोडों क्रोडों दिलों की धड़कन श्री राहूल गांदी जी को अमंत्रित कर रहा हूं कि यह अपने संबोधन में आपके लिए जो हिंदुस्तान की जनता आएं और संबोधित करें श्री राहूल गांदी जी हमारे लोग प्रिये नेता श्री राहूल गांदी जी का स्वागत आपने खड़ेों के तालियों के साथ और इसी के साथ जो है कंग्रेस पार्टी राहू अब श्री राहूल गांदी जी आएं और आप जो है हम सब को संबोधित करें राजीव शुकला जी चीफ मिनिस्टर सुपिंदर सिंग सुखु जी प्रत्यबा सिंग जी भुपेश बगेल जी हश्वर्दन जोहान जी रोहित ठाकुर जी अजय सुलांकी जी शांडिल जी विने कुमार जी कुलदीप राठोर जी आनंद पर्मार जी कृष्णेश जंग जी हमारे कैंडिडेट विनोज सुल्तानपुरी जी जरह यहां आईए स्टेज पे वरिश नेता हमारे सारे के सारे प्यारे कारे करता जिनको मैं आज कल बबरशेर कहता हूं आम तोर से बबरशेर अकेला होता है जंगल में अकेला मिलता है यहां पे आया हूं हजारों बबरशेर बेटें एक साथ भाई और बेहनों हिमाचल प्रदेश के युवाओं और प्रेस के हमारे मित्र आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार मूर तो आपका बहुड़ अच्छा है सुकुजी ने कहा कि हिमाचल प्रदेश में चालिस साल मेहनत करने के बाद एक आम कार्यकरता आम आदमी हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर बने है अब मैं इसके बारे में दो चीज़े कहना चाहता हूँ पहली बात कि मैंने अपनी आखों से सुकु जी को मेहनत करते हुए देखा है कॉंग्रेस पार्टी के विचारधारा के लिए लड़ते हुए देखा है और दूसरी बात दूसरी बात आपने कहा आम कार्यकरता आम आदमी आम आदमी और आम कार्यकरता नहीं होता है सब के सब लोग स्पेशल होते हैं हर व्यक्ति की कोई ना कोई स्ट्रेंथ होती है और हमारे सारे के सारे कार्यकरता दिल से दिन भर मेहनत करते हैं जब हमारी सरकार होती है हमारी विचारधारा को प्रॉपेगेट करते हैं जब बीजेपी की सरकार होती है या दूसरों की सरकार होती है तो हमारी जो विचारधारा है उसकी रक्षा हमारे सारे के सारे Special कारयकरता करते हैं हमारे कारयकरताओं में और BJP के कारयकरताओं में फरक क्या है भहिया बाद में करिये आपसे बात्चीत करनी है डाइरेक्स कर रहा हूं हमारे कार्यकरता अजादी के लिए लड़े हमारे लाकों कार्यकरता जनता की अवाज बनकर अजादी की लड़ाई लड़े और देश के लोगों के साथ मिलकर हमारे कार्यकरता ने देश को ये सम्विदान दिया है ये सम्विदान कोई मामुली किताब नहीं है और कहा जाता है कि ये अजादी के बाद कॉंस्टिटूशन बना मगर अगर हम थोड़ी से गहराई में जाएं तो पता लगेगा कि इस कॉंस्टिटूशन की सम्विदान की सोच हजारों साल पुरानी है हिंदुस्तान के महापुर्शों की सोच इस कॉंस्टिटूशन में है और ये हिंदुस्तान की भारत की बहुत पुरानी आवाज है बीजेपी के कार्यकरता बीजेपी के नेता इस सम्विधान पर आक्रमन कर रहे हैं सम्विधान पर आक्रमन करने के अलग अलग तरीके है सबसे पहला डाइरेक्ट आकरमन उनके नेता खुल कर कह रहे है मीडिया को कह रहे है कि अगर हमारी सरकार बनी 400 पार हो गई तो हम इसको बदल देंगे फाड के फेक देंगे तो एक तो हुआ डाइरेक्ट सामने कि हम इसको खतम करेंगे कॉंग्रेस पार्टी कहती है यह देश की आवाज है वो कहते हैं नहीं हमें यह नहीं चाहिए देश की आवाज नहीं होनी चाहिए सिरफ नरेंद्र मोदी की आवाज होनी चाहिए मतलब आपने सुना अपने आप अपने कानों से आपने सुना आज कल देते हैं और फिर वो सवाल पूछते हैं मोदी जी एक बात बताईए आप आम कैसे खाते हो आप क्या उसको छील के खाते हो या चूस के खाते हो मोदी जी जवाब देते हैं पता नहीं सब कुछ अपने आप होता है मैं बाकी हिंदुस्तान जैसे मैं बायो लॉजिकल नहीं हूँ बाकी हिंदुस्तान खेती करता है मेहनत करता है मुझे तो परमात्मा गाइड करते हैं मैं हिंदुस्तान में एक ऐसा व्यक्ति हूँ अकेला जिसका डाइरेक्ट परमात्मा के साथ कोनेक्शन है उन्होंने कहा और चम्चे कहते हैं वा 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 कमाल की बात बोल दी क्या बोला मतलब एक व्यक्ति जिसको डाइरेक्ट परमात्मा के साथ कनेक्शन है उसको इसकी क्या जरूर है वो तो डाइरेक्ट बात कर रहे है मुझे थोड़ा डर लग रहा है मैं सोच रहा हूँ कि भाई इनके हाथ में तो परमानु बम है और मैं उनसे पूछना चाहना हूँ नरेंद्र मोधी जी जो ये आपको फिलिंग आती है क्या ये सुबह आती है शाम को आती है या चौपिस घंटे आती है मतलब ये पिरियोडिकली आती है जैसे शाम के आठ बजे आती है या सुबह साथ बजे आती है या फिर पूरे दिन चलती है अलग-अलग बिमारियां होती है कोई शाम को आती है कोई सुबह लगती है तो ये मैं पूछना चाहता हूँ नरेंद्र मोधी जी आप अकेले हैं आप डाइरेक्ट भगवान से बात कर रहे हो अच्छा अगर एक दिन सुकु जी मेरे पास आएं बंद कबने में मुझे कह दें कि राहूल जी मेरा डाइरेक्ट परमात्मा से कॉनेक्शन है मैं उनसे कौँगा सुकु जी ये सब ठीक है हिमाचल की जंता को बाहर जाके मत बोल देना बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी मगर प्रदान मंत्री खुल के बोल रहे हैं कि मेरा डाइरेक्ट कनेक्शन है तो ये आलत हैं इंदुस्तान की मतलब मजाग बना रखा है मैंने इनको कहा कि ये हमारे मित्र हैं मीडिया के मित्र हैं मगर ये हमारे मित्र हैं नहीं आदानी क के मित्र है और हिमाचल के किसानों को मैं कहना चाहता हूं यह जो इनकी partnership चल रही है मोदी जी अधानी जी और मीडिया वालों की इसी के कारण आपको सेब के लिए सही दाम नहीं मिलता है सारे के सारे storage facilities नरेंद्र मोदी जी ने एक व्यक्ति को दे दिया है और जब भी वो चाहता है जब भी वो चाहता है सेब के price को वो control कर सकता है हिमाचल में सेब को control कर रहे हैं मुंबाई में एरपोर्ट लखनाउ में एरपोर्ट साथ एरपोर्ट पकड़ा दिये 50 साल के लिए यह हिंदुस्तान की पुझी है यह आपका आपका धन है नरेंद्र मोदी ने हिमाचल के सेब पकड़ा दिये एरपोर्ट पकड़ा दिये हिंदुस्तान के सारे पोर्ट पकड़ा दिये हत्यार जो पहले इंडियन ओडिनेंस फैक्टरी बनाती थी वो अब अदानी बनाएंगे तो सारा का सारा काम 20-25 लोगों के लिए किया जा रहा है पता नहीं शाहिद परमात्मा नरेंद्र मोधी जी को कह रहे हैं या आपको अदानी जी की मदद करनी चाहिए यही हो सकता है तो पिछले दस सालों में सारा का सारा काम 22-25 लोगों के लिए हुआ है यहाँ पे आपदा आई हिमाचल प्रदेश ने प्रधान मंत्री से सपोर्ट मांगी अगले मीटिंग में प्रदान मंत्री आएंगे आप हिमाचल की जनता को बताईए जब हिमाचल की जनता को जरूरत थी आपने हिमाचल को कितने पैसे भेजे हमने 9000 करोड मांगे थे उन्होंने नहीं भेजे मगर 22 लोगों का पिछले 10 साल में नरेंद्र मोदी जी ने 16 लाख करोर 16 लाख करोर रुपया कर्जा माफ किया है आपने 9000 करोर रुपय मांगा आपको कहा हम नहीं देंगे आप मुश्किल में थे 22 अजार परिवारों को नुकसान हुआ सब कुछ खो गए और प्रधान मंत्री कहते हम आपको नहीं देंगे आपको 9000 करोर ने दिया उनको 16 लाख करोर रुपय दिया मतलब अगर आप साल का मनरेगा का पैसा ले 24 साल मनरेगा का पैसा उन्होंने 22 लोगों को पकड़ा दिया हमने किसानों का कर्जा माफ किया था यूपया के टाइम 24 साल अगर आप उस कर्जे को माफ करते किसानों का उतना बनता है 16 लाख करोर रुपय और ऐसे ही दे दिया उसको कहते हैं विकास और जब हम मनरेगा देते हैं बोजन का अधिकार देते हैं किसानों का कर्जा माफ करते हैं मीडिया वाले कहते हैं देखो किसानों की आदत बिगाड रहे हैं मजदूरों की आदत बिगाड रहे हैं गरीबों के आदत बिगाड रहे हैं अमीरों का काम होता है, ये फैशन बन गया है, ये फैशन बन गया है, मीडिया उनके हाथ में, आपने मीडिया में, हिमाचल प्रदेश की मीडिया में, कभी सेव के किसान को देखा है, कभी टीवी पर आते हैं सेव के किसान, कभी उनकी बात चलती है, कभी मज़़ूर को देख आपने देखी आठ करोड़ रुपए की घड़ी लिए घूम रहे हैं और मीडिया वाले वावावावावावावावावावावावा कर रहे हैं पैसा किसका है आपका है कहां से आया जी एस्टी से आया कि सेप के किसानों के जेप से आया तो ये दो तरीके के मतलब रास्ते हैं 22-25 लोग हैं जो भी सपना देखना चाहते हैं पूरा हो जाता है और बागी हिंदुस्तान देखता रह जाता है तो यही देश के सामने सबसे बड़ा सवाल है और इसका आज मैं आपको जवाब देने आया हूँ दस साल में उन्होंने 16 लाग करोड रुप्या 22-25 लोगों को दिया है मतलब 22 अरब पती उन्होंने बनाए हैं अगर आप अधानी की शेर प्राइस देखें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी स्वेरिन होते हैं और उसके एक दम बाद आज आप जाके गूगल पर देखिए अधानी जी की शेर प्राइस बढ़ती जाती है बढ़ती जाती है डाइरेक्ट पूरा देश जानता है जो शेर्स खरीते हैं जानते हैं कि भईया अगर नरेंद्र मोदी है तो अधानी का बिजनस आस्मान में जाएगा पूरा देश जानता है सारे इंवेस्टर्स जानते हैं तो इन्होंने भाई सरब पती बनाएं अब हमें भी काम करना है हम करोणों लाखपती बनाने जा रहे हैं देश के सारे के सारे गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी यह हमारा पहला काम होगा देश के सारे के सारे गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी हर परिवार में से हर गरीब परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा हिमाचल प्रदेश में उत्तर प्रदेश, टमिल नाडू हर प्रदेश में इस लिस्ट में किसान के परिवार होंगे, मजदूर के होंगे बेरोजगार युवाओं के परिवार होंगे छोटे भी अपारियों के परिवार होंगे पांच जुलाई को करोणों महिलाओं के बैंक अकाउंट में 8500 रुपे आपको मिलेगा जुलाई में पांच जुलाई पांच अगस्त सितंबर, अक्तूबर, नुवेंबर, डिसेंबर, जैन्वरी ठका ठक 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 अंदर और मैं आपको अभी बता रहा हूँ मैं आपको अभी बता रहा हूँ जब ये होगा ये सारे के सारे प्रेस वाले कहेंगे कि देखो इंडिया की सरकार गरीबों को डाइरेक्ट बैंक अकाउंट में पैसा डाल कर उनकी आदत बिगार दी है और मैं कहूंगा कि अगर आप लोगों ने जादा बोला हम उसको दुगना कर देंगे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता आपकी credibility गई खतम हो गई है कोई आपकी बात सुनता ही नहीं है क्योंकि आप उनके हो आप हमारे हो इनए आप जनता के हो इनए आप किसानों के मज़़ूरों के चोटे वियापारियों को हो इनए नोट बंदी की नरेंद्र मोधी जी ने हिंदुस्तान के सारे के सारे चोटे वियापारियों को खतम कर दिया जी एस्टी गलत जी एस्टी लागू की प्रेस वालों ने एक शब नहीं बुला बिल्कुल चुप बैठे रहे तो इसलिए हर महीने खटा कट खटा कट खटा कट खटा कट अंदर जाएगा और उस दिन तक जाएगा जिस दिन तक ये परिवार गरीबी रेखा से नीचे होंगे जब परिवार गरीबी रेखा से उपर आ जाएगा तो उसके खाते में ये पैसा नहीं आएगा मगर उस दिन तक सब गरीबों को हिंदुस्तान की सरकार एक लाक रुपए साल का देगी यहाँ पे किसानों को प्राइस फिक्सिंग का मुकाबला करना पड़ता है जैसे मैंने कहा अधानी जी आते हैं किसानों को सेब बेचना होता है प्राइस गिर जाती है और उसके एकदम बाद जब किसान से बेच देता है प्राइस बढ़ जाती है यह आलत पूरे देश में है किसान जाते हैं मार्केट में जाते हैं कुछ भी खरीते हैं शर्ट, पैन, मोबाइल फोन उस पे प्राइस लिखे होती है मगर किसानों को सेब के लिए अनाज के लिए गेऊं के लिए, कपास के लिए धान के लिए सही दाम नहीं मिलता है सही बात है न? इसलिए पहली बार हम एक करांतिकारी काम करने जा रहे हैं हिंदुस्तान में हिंदुस्तान के किसानों को एक कानूनी minimum support price कम से कम दाम कानूनी कम से कम दाम हम देने जा रहे हैं और वहां नहीं रुकेंगे मैंने महिलाओं के बात की एक लाग रुपे आपके bank account में जा रहा है किसानों का हम करजा माफ करने जा रहे हैं जैसे उन्होंने अरब पतियों का किया वैसे हम किसानों का करेंगे अच्छा एक बात भूल गया यहाँ पे महिलाओं भी हैं पुर्ष भी बैटे हैं मैं इनके चहरे देख रहा हूँ पुर्षों के चहरे देख रहा हूँ यह देख रहे हैं मेरी और यह कहरे हैं भईया महिलाओं के bank account में क्यों हमारे bank account में क्यों नहीं महिलाओं थोड़ी खुश दिख रही हैं पुर्ष सोच रहे हैं भईया bank account से पैसा हमारे यहां कैसे आएगा planning कर रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि महिलाओं के bank account में क्यों और शायद हिमाचल प्रदेश इसका सबसे बड़ा उधारन है 21 सदी में स्त्री और पुर्ष दोनों काम करते हैं स्त्री और पुर्ष मजदूरी करते हैं जॉब करते हैं डिलिवरी का काम करते हैं कॉल सेंटर में काम करते हैं 8-10 गंटे हिंदुस्तान के स्त्री और पुष घर के बाहर काम करते है उसके लिए स्त्री को और पुष को सैलरी मिलती है पैसा मिलता है कॉंपनसेशन मिलती है मगर फिर शाम को स्त्री और पुष घर जाते है पुष रिलाक्स करते है और 3-8 घंटे और काम करती है मतलब अगर हिमाचल प्रदेश के पुर्ष 8 घंटा काम करते हैं दिन में तो हिमाचल प्रदेश की जो 3 है वो 16 घंटे काम करती है ये शायद पुर्षों को बात अच्छी नहीं लगी देखिए ताली और बजा रही है है आप थोड़े ताली कम बजा रही हैं इसलिए हम महिलाओं के बैंक अकाउंट में एक लाग रुपए 8500 खटा-खट-खट-खट-खट-खट-खट-खट-डाल रहे हैं मगर मैं जानता हूँ कि अंत में प्रेशर डालके आपके बैंक अकाउंट से ये लोग पैसा उठाके ले जाएंगे तो इनको भी फाइदा होगा अब यहां युवा भी हैं कह रहे हैं भई राहुल जी आपके सानों की बात कर रहे हो आपने अरब पतियों की बात की डी मॉनेटाइजेशन जी एस्टी की बात की महिलाओं के बैंक अकाउंट में पैसा डाल रहे हमारा क्या होगा नरेंद्र मोधी जी ने हमें वाइदा किया था दो करोड युवाओं को रोजगार दूँगा कुछ नहीं हुआ सरकारी रोजगार सरकारी प्लेस्मेंट्स नहीं होती है पेपर लीक होते रहते हैं हमें जूट बोला जाता है हमारा क्या होगा सबसे पहले हमने पता लगाया है तीस लाख सरकारी नौकरियां खाली पड़ी है वो तीस लाख नौकरिया हम आपके हवाले कर देंगे मैं आपको दो करोड का जूट नहीं बोलूँगा हमने पता लगाया है जो हम कर सकते हैं मैं आपको बोलूँगा तो शुरुआ तीस लाग सरकारी नौकरिया हम आपके हवाले कर देंगे दूसरी बात मन्रेगा में हम गरीब लोगों को अधिकार देते थे रोजगार का मगर जो हमारे ग्रैजुएट्स हैं कॉलिज ग्रैजुएट्स, यूनिवर्सिटी ग्रैजुएट्स, डिप्लोमा होल्डर्स उनको मन्रेगा योजना से फाइदा नहीं होता क्यों को मजदूरी नहीं करेंगे वो ग्रैजुएट्स तो अब हम हिंदुस्तान के ग्रैजुएट्स के लिए एक नया अधिकार लाने जा रहे है इसका नाम है पहली नौकरी पक्की अधिकार पब्लिक सेक्टर बी एचेल, एचेल प्राइवेट सेक्टर बड़ी-बड़ी कंपनियों में सरकारी ओफिसे, सरकारी हस्पताल सरकारी कॉलिजिज, उनिवर्सिटीज में हिंदुस्तान के बेरोजगार युवाओं को यह अधिकार मिलेगा एक साल की नौकरी आपको पक्की मिलेगी बहतरीन ट्रेनिंग इन कंपनियों में ऑफिसेज में आपको मिलेगी और हर महिने आपके बैंक अकाउंट में खटा-खट, खटा-खट, खटा-खट 8500 रुपय जाएगा एक साल में आपके बैंक अकाउंट में 1 लाक रुपया जाएगा महिलाओं के बैंक अकाउंट में बेरोजगार युवाओं के बैंक अकाउंट में किसानों के बैंक अकाउंट में मजदूरों को आज मनरेगा में 250 रुपे मिलता है हमारी सरकार आईगी 400 रुपे मिलेगा आश्या और आंगनवाडी में जो महिलाएं काम करती हैं आपकी आमदनी हम दुगनी करने जा रहे हैं अब मैं आपको थोड़ा समझाना चाहता हूँ कि हम ये कैश इंजेक्शन जो है पैसे का इंजेक्शन हिंदुस्तान के गरीब लोगों को क्यूं कर रहे हैं इसके पीछे सोचें ये कोई फ्री गिफ्ट नहीं है ये मत सोचिए कि आपको फ्री गिफ्ट दिया जा रहा है देखिए नरेंद्र मोदी जी ने उनका सोला लाग करोड रुप्या कर्जा माफ किया अधानी का अमबानी का बड़े बड़े अरपतियों का उन्होंने इस पैसे से लंडन में न्यू यॉर्क में आस्ट्रेलिया में जापान में चाइना में अलग अलग चीजे खरीदी जमीन खरीदी रियल एस्टेट खरीदा मगर जो उन्होंने धन खर्चा है वो पूरा का पूरा उन्होंने बाहर खर्चा है, हिंदुस्तान में पैसा नहीं खर्चा है इसके कारण हिंदुस्तान के अर्ध्विवस्ता आस्ते चलने लगी है रोजगार नहीं पैदा हो रहा है अब हम क्या कर रहे हैं, हम पैसा आपके बैंक अकाउंट में डाल रहे हैं आप इसको अमरीका में नहीं खर्च करोगे, जपान में नहीं खर्च करोगे, आप इसको हिमाचल प्रदेश के गाउं में, कजबों में, शेहरों में, सिमला में, बाकी प्रदेशों में इसको जाके खर्च करोगे जैसे ही आप ये पैसा हजारों करोर लाकों करोर रुपै जैसे ही आप इस पैसे को खर्च करोगे वैसे ही आप कैसे खर्च करोगे आप शर्ट करीदोगे पैंट करीदोगे स्कूटर करीदोगे मोटर साइकल करीदोगे मोबाइल फोन करीदोगे ये चीज़े खरीदोगे जैसे ही आप खरीदना शुरू करोगे वैसे ही हिंदुस्तान की फैक्ट्रिया made in India शुरू हो जाएगा और उनी फैक्ट्रियों में और उनी फैक्ट्रियों में जिन बेरोजगार युवाओ को हम ट्रेनिंग दे रहे हैं जिनके bank account में हम 1,00,000 रुपे डाल रहे हैं उनी फैक्टरियों में made in India वाली सची made in India वाली फैक्टरियों में उनी बेरोजगार युवाओं को रोजगार मिलने जा रहा है तो एक प्रकार से जैसे motorcycle start होती है पहले आपको fuel tank में petrol बरना पड़ता है वैसे ही हम हिंदुस्तान की अर्ध्विवस्ता में पेट्रोल फ्यूल डाल रहे हैं आपके जेब में फ्यूल डाल रहे हैं उसके बाद हिंदुस्तान की अर्ध्विवस्ता चालू होगी और एक बार फिर जो पहले रोजगार होता था वो एक बार फिर आपको मिलेगा तो ये हमारी planning है मैं आप सब का दिल से धन्यवाद करता हूँ देखिए यहां आपगा आई हमने हमाचल प्रदेश की जन्ता ने आपके चीफ मिनिस्टर के माधियम से 9000 करोड रुपए मांगे थे उन्होंने ये पैसा आपको नहीं दिया मना किया और उसके एक दम बार जब हमाचल प्रदेश को सरकार की सबसे ज़ादा जरूरत थी उन्होंने पुरा दम लगा कर आपकी सरकार को चोरी करने की कोशिश की यह आप भूलिये मत लड़ाई कॉंस्टिटूशन की है समविधान की है जो भी आपको मिला है आपको स्केट मिला न जो आपको हमाचल प्रदेश स्केट मिला वो इस कॉंस्टिटूशन की देन है इस कॉंस्टिटूशन की मिना हमाचल प्रदेश प्रदेश ही नहीं बन सकता था इसलिए इसकी रक्षा करनी है ये अम्बेटकर जी का Constitution है महात्मा गांदी जी का जवाला नहरू का और हिंदुस्तान की अवाज इस Constitution में गुंचती है मैं जानता हूँ हमारे कार्यकरता इस Constitution सम्विधान के लिए लड़ेंगे और यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में चारों की चारों सीट Congress Party को आप दिलवाने का काम करेंगे मेरी बहन को तो आप उठा के ले गए वो अब सिमला में रहती है यह याद रखिए कि हम दोनों प्रियंका और मैं दिल्ली में आपके सिपाई हैं सुक्वी जी और Congress Party की टीम हिमाचल प्रदेश में आपके सिपाई हैं दिल्ली में लोग सभा में मैं आपका सिपाई हूँ प आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिंद जैहिमाचल बहुत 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 शुक्रिया बहुत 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 शुक्रिया रहुल जी का Congress Party राहुल गांदी राहुल गांदी कॉंग्रेस पार्टी अब मैं एक जारिश करूँगा शिरी आनत प्रमाद जीसे की वो जो है धन्यवाद करें यहां पर युवा प्रत्याशी हैं इनको भारी बहुमत से आप जिताईए धन्यवाद मानिये हमारे जन्यवाद राहुल गांदी जी यहां पर उपस्तित सम्मानित मांद आप सभी का आप सभी का मैं यहां पधारने पर बहुत बहुत हार्दी धन्यवाद और आभार व्यक्त करता हूँ करता हुआ झाल करकेः का आप सभी इनको पर आप सभी का जिता प्रत्या राजवाद प्रत्तक कन्यवाद प्रत्यावर्म सभी से यह श Pre nano का जिता एक मैंटा राभ बहुत हैं आप सभी कैव ठुeszा